Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel आज की इस वीडियो में हम दो अपडेट देंगे एक आया है Forbes से जब कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर यह Forbes website है दूसरा है Coin Telegraph पर तो यह रहा Coin Telegraph तो दो अपडेट हैं पहला अपडेट यह है कि Kraken Exchange ने जो Kraken Exchange है यह Kraken Exchange है इसने आ रहा था अगर जो FTX Exchange वाले अपना जो Bitcoin था यह दूसरी क्रीब का वरंसी अगर उसको Kraken Exchange पर भेज रहे थे तो उन अकाउंट को फ्रीज कर दिया यानि कि जैसे मालो एक सक्स है उसका Kraken Exchange पर भी अकाउंट है और उसने जो है FTX Exchange पर भी अपना अकाउंट बनाया हुआ था FTX से उन्होंने अपना फंड जो है suspend होने की FTX जो है बिड्रोल बंद कर रही थी या FTX पर जब investigation हुआ तो उन्होंने FTX से अपना फंड Kraken Exchange पर ट्रांसफर करने की कोशिज की तो ऐसी कंडिशन में Kraken Exchange ने उन सभी अकाउंट को freeze कर दिया है जिन पर FTX से fund आ रहा था तो अब आप ये भी देख लीजे कि cryptocurrency exchange में ऐसा भी होता है आप एक exchange से दूसरी exchange पर जब फंड को ट्रांसफर करते हैं तो बहाँ पर आपका अकाउंट भी suspend कर दिया जाता है और freeze कर दे जाता है तो इसका alternative हमने कल बताया था कि आप गर आपके पास कोई भी decentralized wallet है तो आप अपना fund उसमें रखकर save कर सकते हैं दूसरा जो forms की तरफ से update आया है उसमें यहाँ पर कखा गया है ये update आया है Binance के CEO ने इन्होंने कहा है serious burning over another crypto exchange after FTX collapse crashed the price of bitcoin and ethereum stay away Binance के CEO कह रहे हैं कि आपको crypto market से कुछ time के लिए दूर रहना चाहिए ना तो आप अभी turbulent market में invest करें नहीं कुछ भी अभी आपको crypto market में नहीं देखना है अगर आपका fund जहाँ पर है उसको ऐसे ही hold करिए अगर हो सकता है तो अपने cold storage में या फिर अपने जो decentralized wallet है उसमें या फिर अपने hardware wallet में अपने crypto fund को save कर सकते हैं बस यही है turbulent market में आप market से अभी रहे हैं और यह दुनिया की सबसे बड़ी exchange Binance के CEO कह रहे हैं तो यही थे 200 अपडेट वीडियो के जलेगी कमेंट करके जरूर थे हैं यह मिलते हैं next वीडियो में